नमस्कार दोस्तों, जैसा कि दोस्तों सीईटी का रिजल्ट है वो घोषित होने वाला है, चाहे सीईटी ग्रेजुएशन हो और सीईटी ट्वेल्थ लेवल हो। अब विद्यार्थी के पास में यहाँ पर दो रास्ते हैं, दो रास्ते हैं। एक तो वो विद्यार्थी जो सफल होंगे, अब उनको आगे मुख्य परीक्षा के लिए भर्ती प्रक्रिया के अंदर कितना समय लगेगा ये जानने की बड़ी इच्छा है, और साथ में सिलेबस भी उनके पास में नहीं है, तो वो ये भी जानना चाहते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ें और किन-किन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करें। तो यहाँ पर एग्जैक्टली तो मेरे पास में सिलेबस नहीं है, लेकिन एक अच्छी गाइडेंस जरूर है, वो मैं आपको दे सकता हूँ। और एक वो विद्यार्थी है जिनका सीईटी में मान लो कि नहीं हो पाएगा या पंद्रह गुना विद्यार्थियों के अंदर नहीं आएँगे वो, या मान लीजिए कि किसी लैक ऑफ कम्युनिकेशन की वजह से या खुद की वजह से या और भी बहुत सारे कारणों की वजह से वो रह गए हैं इस बार, लेकिन वो आगे वापस से खुद को प्रूव करना चाहते हैं, तो उनके पास में भी एक और रास्ता है, उसके बारे में बात करते हैं यहाँ पर हम लोग। तो सबसे पहले तो उनके बारे में बात करते हैं जो इस सीईटी एग्जाम को क्लियर कर लेंगे। तो क्लियर करने के बाद ये बेसिकली प्रोसेस क्या रहने वाला है, मैं ग्रेजुएशन और सीईटी दोनों ट्वेल्थ लेवल दोनों के बारे में यहां पर बात कर रहा हूं। जो सिलेक्शन प्रोसेस है और एग्जाम पैटर्न है उसके बारे में अपन यहां पर चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम यानी कि सीईटी एग्जाम आपका हो गया, और सीईटी एग्जाम में यहां पर आपने क्लियर कर लिया, आपका नंबर पंद्रह गुना विद्यार्थियों के अंतर्गत आ गया है। तो अब आपको मुख्य जो भर्ती प्रक्रिया है उसके अंतर्गत शामिल किया जाएगा मुख्य परीक्षा के अंदर। जैसे जूनियर अकाउंटेंट है तो उनके अकाउंट से संबंधित चीजें हैं वो बेसिकली पूछी जाएगी। अगर मान लीजिए कि कोई <clears throat> एलडीसी रिलेट एलडीसी से रिलेटेड है तो उन उनसे एलडीसी से संबंधित राजस्थान पुलिस से है तो महिला बाल अपराध और जो पुराना पैटर्न था राजस्थान पुलिस का, कुछ काफी हद तक वैसी चीजें उनसे आगे मुख्य परीक्षा में पूछी जाएगी। फिर मुख्य परीक्षा के बाद में हो सकता है कि अगर पंद्रह गुना विद्यार्थी ले तो यहां पर बोर्ड का आगे क्या मानस रहता है, क्या पैटर्न होता है। सीईटी तो खाली पात्रता परीक्षा है जैसा कि ये कहा है, तो आगे कोई ना कोई टेस्ट जरूर होगा। हो सकता है कि कम नंबरों का हो, लिमिटेड चीजों के माध्यम से आपको चेक करें, या रिलेवेंट विभाग के अनुसार आपको पेपर वो दे या आपसे पेपर से संबंधित सवाल आपसे पूछे, तो उसका सिलेबस अलग से बोर्ड जारी करेगा। लेकिन फिलहाल आप किन किन चीजों को पढ़ सकते हैं मैं आपको बताना चाहता हूं। फिर आपके पास में स्किल टेस्ट है, टाइपिंग टेस्ट, तो टाइपिंग टेस्ट होगा, ये एलडीसी वैकेंसी के लिए है। और अगर मैं बात करूं पुलिस जो राजस्थान कांस्टेबल, तो उनके लिए फिजिकल टेस्ट और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, ये दोनों आयोजित करवाए जाएंगे, बोर्ड कर, करवाएगा। फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। ये तो ये वो विद्यार्थी हैं जिनका सीईटी क्लियर हो जाएगा, है ना। और कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका सीईटी हुआ नहीं है, तो उनके पास में क्या-क्या ऑप्शंस है। अब देखो ऑप्शंस है वो फिर अभी से ही आपको ताक में लेकर के चलना पड़ेगा। जैसे अगर मैं ऑप्शन की बात करूं तो आर आई जे, ये आर आई एस एफ है ना, ये आपके पास में बेटर ऑप्शन है। उसके अलावा मैं बात करूं परिचारक, तो परिचारक का आपके पास में अच्छा ऑप्शन है। उसके अलावा रोडवेज की भर्ती है, है ना, वो भी अच्छा ऑप्शन है आपके पास में।
और या फिर जो नेक्स्ट सीईटी आती है, अगर हम बात करें नेक्स्ट सीईटी, तो नेक्स्ट सीईटी आएगी इसी साल आएगी सीईटी 2023 के अंतर्गत, क्योंकि इसमें देखो जी 24 वैकेंसियों को सम्मिलित किया गया था, इस बार सिर्फ और सिर्फ इसमें 15 ही हुई है, है ना, पंद्रह, आठ और सात पंद्रह वैकेंसी है जो हुई है। अभी 9 वैकेंसी भी है, जैसे उद्योग विभाग से संबंधित वैकेंसियां हैं, उसके अलावा पटवारी विभाग से हैं, आपके राजस्व विभाग से, उसके अलावा हम बात करें ये वीडियो की जो भर्ती है, ऐसी तमाम बहुत सारी भर्तियां हैं, है ना, तो वो अभी हुई नहीं है, वो कंडक्ट नहीं करवाई, और आने वाले दिनों में ये भर्तियां तो आएगी, ये तो तय है, निश्चित तय है। तो आप आगामी सीईटी की भी तैयारी कर सकते हैं और भी आपको कई सारे मौके मिलेंगे, सेंट्रल लेवल की वैकेंसीज है वो भी आपको देखने को मिलेगी गाइज। अब बात ये आती है कि भाई अगर हमें मान लो किसी भी एग्जाम में राजस्थान की परिदृश्य से अगर हमें किसी एग्जाम को सेलेक्ट करना है तो ये सारे के सारे आपको विषय पढ़ने पड़ेंगे, चाहे आप आरएसी क्यों ना बने, है ना, चाहे आप पीएसआई की तैयारी क्यों ना करें, राजस्थान का इतिहास और कला संस्कृति और साहित्य और परंपरा और विरासत, ये आपको कंटेस्ट होना चाहिए राजस्थान की किसी वैकेंसी में सिलेक्शन लेना है तो। भूगोल राजस्थान का, भारत का, और राजस्थान की पॉलिटी और भारत की, और अर्थव्यवस्था, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, रीजनिंग, मैथ्स और सामान्य हिंदी, जनरल इंग्लिश है, कंप्यूटर और करंट अफेयर, ये आप ये सारे के सारे सब्जेक्ट अगर आप एक साल के दरमियान आप पूरा अच्छे से पढ़ लेते हैं तो जो वनडे टाइप के एग्जाम है, मैं आरएस जैसे बड़े एग्जाम्स की बात नहीं कर रहा हूं, जो वनडे टाइप के एग्जाम है वो आप क्लियर कर सकते हैं। अब यहां पर बात फिर से आती है कि मुख्य परीक्षा के लिए जिनकी मुख्य परीक्षा होने वाली है, जैसे जूनियर अकाउंटेंट है तो उनके लिए तो अकाउंट्स के ही पूरे सब्जेक्ट आएंगे, और जो बाकी जो अदर जैसे कई सारी वैकेंसी है एलडीसी, राजस्थान पुलिस, तो इनमें तो देखो राजस्थान का जीके है, विशेष जोर से पूछा जाएगा, है ना, और आपके ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। अब देखो जी राजस्थान में ये पहली बार हो रहा है तो किस प्रकार का पैटर्न है वो बोर्ड देता है, क्या कोई एक ही पेपर बना, बन, बनाना पड़ेगा क्या बोर्ड को? तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अकाउंट्स के लिए तो फिर सारे के सारे तो अकाउंट्स वाले क्यों देंगे, और अकाउंट्स की वैकेंसी है तो फिर वो दूसरा पेपर क्यों देंगे। तो यहां पर अभी विचित्र स्थिति है, लेकिन सीधा सीधा मेन तथ्य यही जा रहा है कि अगर आपकी पहले सीईटी में आप क्रैक हो चुके हैं और नहीं भी हुए हैं तो भी आप इन विषयों को तो पकड़ ही लीजिए। एक बड़े भाई के नाते आपको एक बहुत ही प्यारी सी राय है। और साथ ही मैं कहना चाहता हूं कि अपने टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन करें, वहां पीडीएफ भी मिलेगी, और साथ में फ्री स्टडी मटेरियल के लिए adda247 की मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करें, जिसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है। For free study material CK sir करके एक लिंक है, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको current affair, daily quiz, notes, article, छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स वाले नोट्स वो भी आपको देखने को मिलेंगे, मैगजीन्स, पावर कैप्सूल, नोट्स, ये सारी की सारी चीजें आपको मिलने वाली है। तो <clears throat> ये सारी की सारी एक बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन थी दोनों टाइप के विद्यार्थियों के लिए, तो अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपको।